अब नमसकार दोस्तो आप सुभी लों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी योटूब चनाल के नए और फिर स्वीडियो में है दोस्तो आज के इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप अपने ध्रेश मार्फ के समस्या को दूर कर सकेंगे अपने स्ट्रेच मार्स को धटा सकेंगे दोस्तो आज कल बहुत सारे लोगों को देखा जा रहा है जिनका वजनते से बढ़ रहा है या फिर घट रहा है उनको स्ट्रेच मार्स के समस्या हो जाती है दोस्तो अपने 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 दोस्तो आपने तो इसे देखाई होगा अकषार आपने इसका इस्तमाल ब्रस करते समय किया में लेकिन दूस्तों जब आप इसका इस्तेमाल अपनेे श्टेच मांग्स की समस्या अपके समस्या बहुत तक हड़ जाए गी तो आप इस्में लाओ उतनी मतरा में ले लिए कि इतनी अब सुब्व वरस करते हो तो आप इतनी मतरा में कोलगेट को लेले दोस्तों हम इस नुसके में जो भी चीजे मिलाएंगे वह आपके स्ट्रेच माक्स के समस्चा को दूर करने के लिए बहुत ही फायदे मंद रहेगा तो और फ्रेंट्स इसके बाद से आपको इस निजोत पूरेगी वह फ्रेंट्स ग्लिसरीन दूसर ग् कोखनेट ओयल की सहता से आप अपने स्ट्रेच माक्स और अपने स्किन को कोमल कर सकते हैं तो आप ले लिजिए लगभव इसमें थोड़ी से मात्रा में कोखनेट ओयल तो आप लगभव इतनी मात्रा में कोखनेट ओयल ले और इन समय चीजे को अच्छे से आपस में मिला ल तो आप इसे अच्छे से मियाल लेजिए और मियाल लेंगे बाद आपको एक कुछ इस परकार से दिखाई देगा तो आप देख सकते हैं कितना बहतरीन प्रेश्ट बनकर त्यार हो चुका है चली फ्रेंट जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना होगा तो आप क्या कीजिए सबसे पहले अपने स्टेश माक्स की समस्या को साफ कर लेजिए उसके बाद से आप अपने हाथों में ऐसे ले लिजिए और ले लेने के बाद आप इसे अपने स्टेश माक्स पर इस तरह से लगा लेजिए और लगा लेने के बाद आप इसे पांच मेर तक मसाज कीजिए इस तरह से और जब आप इसे अपने स्ट्रेच मार्स मेर लगा कर पांच मेर तक मसाज करेंगे तो आप देखेंगे कि पहले ही बार से आपकी स्ट्रेच मार्स की समस्या भरने लगी है तो फ्रंट्स आप इस लुस्क्य को लागातार पांसे साथ दियों तक इस्तमाल केजिए थो फ्रंट्स आप इसमन्सकी का इस्तमाल केजिए